हरे कृष्णा, राधे राधे। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पे, जिसकी आज की वीडियो में हम साल 2023 में पड़ने वाले गणेश चतुर्थी त्योहार पर बात करेंगे। गणेश चतुर्थी का यह पर्व 10 दिन तक मनाया जाता है। भादो मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी से शुरू होता है और अनंत चौदस तक चलता रहता है और इस त्योहार का पूरे देशवासियों को बड़ा ही बेसब्री से इंतजार रहता है। दस दिन के लिए बप्पा हमारे घर में आते हैं, घर में विराजित रहते हैं, लोग उनकी सेवा पूजा अर्चना करते हैं और बप्पा सबकी मनोकामनाओं को पूरी करते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि साल 2023 में गणपति भगवान की स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, किस दिन गणेश चतुर्थी है, बप्पा को घर में लाने का शुभ समय क्या रहेगा, सारी बातें आज की इस वीडियो में जानेंगे। साल 2023 में गणेश चतुर्थी का यह पर्व 19 सितंबर दिन मंगलवार से शुरू होगा। चतुर्थी तिथि 18 सितंबर दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट से शुरू होगी और 19 सितंबर दोपहर एक बजकर तिरालीस मिनट पर समाप्त होगी। उदया तिथि के अनुसार 19 सितंबर मंगलवार से ही गणेश चतुर्थी का पर्व मनाया जाएगा। गणपति भगवान की स्थापना का पूजा का शुभ मुहूर्त दोपहर के समय का माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि गणेश जी का जो जन्म है वो दोपहर के समय हुआ था, मध्याह्न के समय हुआ था और गणेश चतुर्थी का यह पर्व भगवान गणेश के जन्मोत्सव के रूप में ही मनाया जाता है। इसीलिए दोपहर के समय ही उनकी पूजा करना शुभ माना जाता है। दोपहर के समय गणेश पूजा का जो शुभ समय रहेगा वो रहेगा ग्यारह बजकर एक मिनट से एक बजकर अट्ठाईस मिनट तक। ये 19 सितंबर का शुभ मुहूर्त है। इसकी अवधि लगभग दो घंटे सत्ताईस मिनट की है। इस समय में आप भगवान गणपति की स्थापना कर सकते हैं, उनकी पूजा अर्चना कर सकते हैं। इस चतुर्थी को कलंक चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन चंद्रदेव के दर्शन बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। ऐसी मान्यता है कि अगर गलती से भी इस दिन चंद चंद्रमा के दर्शन आप कर लेते हैं, चांद को देख लेते हैं, तब कोई ना कोई कलंक, झूठा कलंक जरूर लगता है। तो इसीलिए इसे कलंक चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। तो इस दिन चंद्र दर्शन वर्जित होता है। वर्जित चंद्र दर्शन का समय रहेगा सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट से आठ बजकर चवालीस मिनट तक। अब आप ध्यान करिए कि चतुर्थी तिथि 18 सितंबर से शुरू होगी और 19 सितंबर तक चलती रहेगी, तो दोनों दिन चंद्र दर्शन वर्जित माना जाएगा। 18 सितंबर को दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट से रात आठ बजकर दस मिनट पर, मतलब चंद्रास्त होने के समय तक चंद्र दर्शन वर्जित रहेगा। और 19 सितंबर सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट से रात आठ बजकर चवालीस मिनट तक चंद्र दर्शन वर्जित रहेगा। आठ बजकर चवालीस मिनट पर चंद्रमा अस्त हो जाएंगे और उसके बाद कलंक लगने का कोई भी भय नहीं रहेगा।
इस दिन मंगलवार का दिन है, दोपहर तीन बजकर अट्ठारह मिनट से राहुकाल शुरू हो जाएगा, जो चार बजकर पचास मिनट तक चलता रहेगा। तो इस समय को आपको बहुत ध्यान में रखना है। अगर आप अपनी पूजा करने में लेट हो जाते हैं तो इस समय में आपको अपनी पूजा पाठ नहीं करनी है, कोई भी शुभ काम नहीं करना है, बप्पा को घर नहीं लाना है, स्थापना नहीं करनी है, कोई भी शुभ काम आपको इस समय में नहीं करना है। एक और बात है, कुछ लोगों का सवाल होता है कि हमने तो गलती से चांद के दर्शन कर लिए, अब हम क्या करें? देखिए, अगर कलंक चतुर्थी के दिन आप भूल से गलती से चांद के दर्शन कर लेते हैं, चंद्रमा आपको दिख जाते हैं, तब आपको इस दिन कलंक चतुर्थी की कथा सुननी चाहिए। कलंक चतुर्थी का जो दोष होता है उसे हटाने के लिए कलंक चतुर्थी की कथा जरूर सुने। उसे सुनने से दोष हट जाता है और फिर किसी भी कलंक का भय नहीं रहता। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो में हमने गणेश चतुर्थी पर बात की। आज की इस वीडियो को यहीं पर रोकती हूँ। हरे कृष्णा, राधे राधे।